हेलो my dear friends, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। प्यारे विद्यार्थियों, आज की इस वीडियो में हम लोग समीकरण को हल करना सीखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप का सवाल आपके सामने लेकर के आए हैं, क्योंकि इस तरह का सवाल में अक्सर विद्यार्थियों को दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो आज के इस वीडियो में आपको प्रो, आपके प्रॉब्लम को देखते हुए उसी टाइप के वीडियो को कवर किया गया है, जैसा कि आप थंबनेल में देख करके आए हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको बहुत ही अच्छा हेल्प मिलने वाला है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देख लीजिए और एक एक स्टेप को समझ लीजिए, क्योंकि इस तरह का सवाल जो होता है ना, तो विद्यार्थियों को बहुत परेशान करता है। कहीं आपका प्लस माइनस में गलती हो जाएगा, कहीं आपको पक्षांतर करने में गलती हो जाएगा, है ना, इस तरह से कहीं ना कहीं मिस हो जाता है। तो आज का यह वीडियो अगर देख लेते हैं तो इस तरह का समीकरण करना, भिन्न वाला समीकरण करना और इस तरह से डिफिकल्ट समीकरण को करना बहुत ही आसान हो जाएगा आपके लिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करेंगे। प्यारे विद्यार्थियों, यदि आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके हेल्प के लिए वीडियो बनाता रहता हूं। तो सबसे पहला काम इसके अलावा हमारे पास है कि ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करेंगे, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, ठीक है, दोस्तों में क्या कीजिए, शेयर कर दीजिए, ताकि ज्यादा से ज्यादा विद्यार्थियों का हेल्प हो सके। तो चलिए शुरुआत करेंगे। सबसे पहले देखिए प्यारे विद्यार्थियों क्या है, यहां पर देखिए <clears throat> एक नंबर में आपको दिया हुआ है तीन एक्स प्लस दो बट्टा में तीन बराबर में सत्रह बट्टा छह। इस तरह का समीकरण में x का मान निकाल करके दिखाना होता है हम लोग को। तो सबसे पहले सवाल को यहां पर लिखते हैं। एक नंबर का सवाल जो है वो है तीन एक्स प्लस दो बट्टा में तीन बराबर में क्या है सत्रह बट्टा छह, ये है। देखिए तो सबसे पहले क्या करना है, इस तरह से जब भी रहेगा आपको भिन्न के रूप में रहेगा तो क्या करना है, इसमें क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लेना, क्रॉस में गुना कर लेना है, यानी कि छह को इस ऊपर वाले से और इस तीन को सत्रह से गुना कर लेंगे। तो जब गुना करेंगे तो इस छह को जब गुना करेंगे तो इस तरह से इसको लिखा जा सकता है। कैसे, देखिए छह इंटू में तीन एक्स प्लस दो बराबर ये तीन गुना सत्रह है, तो यानी कि तीन गुना में सत्रह इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब क्या करना है प्यारे बच्चों, इस ब्रैकेट को हटाना है, यानी कि छह से मल्टीप्लाई करना है, तो छह से मल्टीप्लाई करेंगे इसमें एक बार और एक बार इसमें, तभी जाकर के ब्रैकेट हम लोग का हटेगा। तो यहां पर क्या करना है, छह को तीन से गुना करिए, छह तिहाई अठारह एक्स, एक्स है तो एक्स लगाएंगे, प्लस का चिन्ह है प्लस का चिन्ह देंगे। उसके बाद क्या होगा, छह को दो से गुना करेंगे, छह दूना हो जाएगा बारह, बराबर में तीन को सत्रह से गुना करिए, तीन सत्रह तिहाई होता है इक्यावन, यहां पर इक्यावन लिखेंगे, ठीक है ना।
अब प्यारे बच्चों क्या करना है, हम लोगों को 18x को इस तरफ रखेंगे। क्यों रखेंगे? क्योंकि x वाला पद और बिना x वाला पद अलग अलग चीज होता है, तो x वाले पद को एक साइड रख लेते हैं और बिना x वाले को एक साइड कर लेते हैं, मतलब बराबर के उस पार भेज दे देते हैं। तो यहाँ पर बराबर के चिन्ह है तो बराबर के चिन्ह लगाएंगे, इक्यावन है इक्यावन लिख करके इधर प्लस में बारह है तो बराबर के उस पार पक्षांतर जब इसको करेंगे तो क्या होगा, माइनस में बारह हो जाएगा, ठीक है, माइनस में बारह हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए प्यारे विद्यार्थियों, अब क्या कर सकते हैं हम लोग, अठारह एक्स बराबर लिख सकते हैं क्या, इक्यावन में बारह घटाएंगे तो यहाँ पर ग्यारह में दो घटेगा तो कितना होगा, नौ, यहाँ पर बचा चार, चार में घटा तो तीन, ठीक है, चार में एक घटा तो कितना आ गया, तीन आ गया। चूंकि हम लोग को x का मान निकाल के दिखाना है तो यहाँ पर देखिए इस 18 को क्या करना पड़ेगा, इस 18 को बराबर के उस पार भेजना पड़ेगा, है ना, बराबर के उस पार भेजना पड़ेगा, पक्षांतर करना पड़ेगा। तो x का मान निकालने के लिए यहाँ पर उनचालीस यहाँ पर रहेगा और ये जो 18 आपको है ये गुना के रूप में है, उधर भेजेंगे बराबर के उस पार भेजेंगे तो क्या होगा, भागा के रूप में हो जाएगा, ठीक है ना, भागा के रूप में, भाग के रूप में हो जाएगा। अब इसको क्या कर सकते हैं, देखिए काटा पीटी कर सकते हैं, अगर कटने वाला होगा तो काट देंगे। जैसे तीन का पहाड़े में देख रहे हैं कट रहा है, तीन से कट जाता है, तीन कम तीन, तीन तिहाई नौ, और तीन के पहाड़े में अठारह भी आता है, तीन छक्के अठारह, तीन कम तीन, तीन तिहाई नौ, तेरह बट्टा में छह, कितना आ गया, तेरह बट्टा में छह। तो हम लोग का प्यारे बच्चों x बराबर x का जो मान आएगा तेरह बट्टे छह, यही इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। X बराबर तेरह बट्टे छह इस सवाल का राइट आंसर हो गया, आपका निकल गया है। बहुत ही आसान तरीके से हम लोग निकाल लिए हैं। चलिए इसी तरीके से आपको दूसरा नंबर का सवाल है, इसको भी बना करके यहाँ पर दिखाएंगे। अभी दूसरा नंबर का सवाल में थोड़ा सा चिन्ह का फर्क कर दिया है ना, चिन्ह दूसरा डाल दिया है, माइनस डाल दिया है, तो इसको भी यहाँ पर बनाते हैं। X minus उन्नीस बट्टे में आपका पांच बराबर आठ, ठीक है ना, ये आपका सवाल है। प्यारे विद्यार्थियों आपको क्या बताए थे कि आपको जब भी इस तरह का सवाल रहेगा क्रॉस में मल्टीप्लाई करना, इस आठ के नीचे कुछ नहीं तो एक हम लोग अपने मन से रख सकते हैं ताकि क्रॉस में गुना करने में सहूलियत होगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, एक से इसमें गुना करेंगे, अब डायरेक्ट हम लोग गुना करते चलते हैं, एक से इसमें गुना करेंगे तो एक गुना एक्स करेंगे तो एक्स ही होगा, माइनस में उन्नीस है तो उन्नीस गुना एक करेंगे तो क्या होगा, उन्नीस ही होगा, बराबर पांच गुना आठ करेंगे आठ पंचे चालीस, ठीक है ना। इस पांच को आठ से गुना करना पड़ेगा, आठ पंचे चालीस, डायरेक्ट हम गुना कर दिए हैं। चलिए अब हम लोग को x का मान यहां से आसानी से निकल जाएगा। कैसे निकल जाएगा, x वाले पद को एक तरफ रखेंगे, मतलब बराबर के इस पार, बिना x वाले को उधर भेज देते हैं। तो यहां पर x का जो मान होगा क्या होगा, चालीस, और इधर माइनस में उन्नीस है, देखिए उन्नीस जो है इधर माइनस में है, उधर भेजेंगे तो क्या होगा, प्लस में उन्नीस होगा, ठीक है ना, प्लस में उन्नीस होगा।
तो x का मान हम लोग का कितना आ गया है, ये आ गया नौ और चार एक कितना होगा पांच। x का मान हम लोग का आ गया उनसठ। बहुत ही आसान तरीके से यह सवाल बन गया। देखिए छोटा सा ही सवाल था, ज्यादा कुछ नहीं था, आपको घबराना नहीं है, वीडियो में बने रहना है, एक एक करके एक एक चीज को आपको समझ करके ही जाना है, ठीक है ना। चलिए अब तीसरे नंबर का सवाल को हल करेंगे प्यारे विद्यार्थियों। तीसरे नंबर का सवाल देखिए यहाँ पर इस तरह से आपका दिया हुआ है, x बट्टे तीन माइनस एक्स बट्टे पांच बराबर में माइनस में दो है, ठीक है। इस सवाल को यहाँ पर हल करते हैं। x बट्टा में तीन घटाओ x बट्टा में पांच घटाओ माइनस दो। देखो यहां पर क्या है, दो भिन्न है। पहले हम लोग क्या सिंगल सिंगल भिन्न था, है ना, सिंगल था ऊपर में और यहाँ पर नीचे सिंगल ही था, और यहाँ पर दो पद आ गया, यहाँ पर भी भिन्न वाला पद है, यहाँ पर भी भिन्न वाला पद है। तो इस स्थिति में आपको क्या करना है, इस स्थिति में सबसे पहले हर का लॉस निकालना है। ये जो हर है यहाँ पर इसका लघुत्तम समावर्तक निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, तीन और पांच का लॉसो क्या होगा, तीन और पांच का लॉसो आपको इस तरह से निकाल लेना है, ठीक है ना, इस तरह से निकाल लेना है। तो तीन और पांच का लॉसो कितना होगा, तीन गुना पांच कर देंगे, क्योंकि दोनों अभाज्य संख्या है तो अभाज्य संख्या को डायरेक्ट गुना कर दिया जाता है लॉसो निकालने के लिए। पांच तिहाई पंद्रह, इसका जो लॉसो आया कितना आया, एलसीएम जो आया कितना आया है, पंद्रह आ गया आपका। तो पंद्रह को यहाँ पर एक लाइन खींच करके हम लोग लिखेंगे इस तरह से, एक बड़ी लाइन देंगे इस तरह से पंद्रह लिखे। अब देखिए तीन का पहाड़े में कितने बार में पंद्रह आ जाएगा प्यारे विद्यार्थियों, तीन के पहाड़े में पांच तिहाई पंद्रह, पांच बार में पंद्रह आता है, तो पांच से x में गुना करेंगे तो पांच एक्स होगा, माइनस कितना होगा, देखिए माइनस का चिन्ह है। अब इस पांच का पहाड़े में कितने बार में पंद्रह आ जाएगा, पांच के पहाड़े में देखिए पांच तिहाई पंद्रह, तीन बार में, यानी कि उस तीन को x से गुना करेंगे तो तीन एक्स होगा, बराबर में माइनस दो है तो माइनस दो लिख दीजिए, ठीक है ना। अब देखिए क्या करना है हम लोगों को, इसमें से घटा लीजिए पहले, पांच में से तीन घटेगा क्या होगा दो, x पहले से लगा हुआ दोनों में तो x लगा देना है, बट्टे में पंद्रह है बराबर में माइनस दो, ठीक है। अब देखिए हम लोग का इस रूप में आ गया, पहले जैसा कि बनाते थे इस तरह से आ गया। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, क्रॉस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। इस माइनस दो के नीचे कुछ नहीं तो हम लोग बोल सकते हैं कि एक है, ठीक है। एक रख देने पर मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। सॉरी डियर, बिजली चले जाने के कारण थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो गया, खैर कोई बात नहीं, फिर से हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, आपको बताए थे कि नीचे अगर एक लिख देते हैं तो इसका मान में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो अब क्या करेंगे, क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे, एक को इससे गुना करिए दो एक्स से, तो एक को जब दो एक्स से गुना करेंगे तो दो एक्स ही होगा, बराबर पंद्रह गुना पंद्रह गुना में माइनस दो है, तो यहाँ पर लिख सकते हैं क्या, पंद्रह गुना में माइनस दो, इस तरह से लिख सकते हैं। और थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए इसको लिख सकते हैं क्या, दो एक्स बराबर लिख सकते हैं, पंद्रह गुना दो करेंगे तो कितना होगा तीस, पंद्रह गुना तीस होता है, यहाँ लिखेंगे तीस, और माइनस का चिन्ह है पहले से तो माइनस का चिन्ह लगा देंगे। अब क्या करना है देखिए यहाँ पर ये x का मान निकालना है हम लोग को, तो संख्या को बराबर के उस पार भेजेंगे तो यहाँ पर क्या होगा माइनस तीस इधर गुना में है, इधर क्या है, गुना में है, ठीक है ना, इधर गुना में उधर भेजेंगे तो क्या होगा, भागा में हो जाएगा। तो यहाँ पर दो से काट सकते हैं कितने बार में, दो एक कम दो बचा यहाँ पर एक, दस बना दो पंचा दस, पंद्रह बार में। तो x का जो मान आया है कितना आया है, माइनस पंद्रह, x का मान माइनस पंद्रह आया है। ये आपका इस सवाल का आंसर हो गया, ठीक है ना, यही आपका इस सवाल का आंसर हो गया। बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग बना लिए हैं, ठीक है। चलिए अब चौथा नंबर सवाल में देखते हैं कि क्या है चौथे नंबर का सवाल। यहाँ पर देखिए आपके सामने इस तरह से लिखा हुआ है सवाल, दस बराबर चार प्लस तीन इंटू एक्स प्लस दो। इसको बनाते हैं। देखिए सवाल है आपका दस बराबर में चार प्लस तीन इंटू एक्स प्लस में दो, इस तरीके से सवाल है आपका, ठीक है ना। तो प्यारे विद्यार्थियों करना क्या है आपको, यहाँ पर देखिए सबसे पहले ये ब्रैकेट जो यहाँ पर लगा हुआ है इस ब्रैकेट को हम लोग खोलेंगे। तो ब्रैकेट को खोलने के लिए क्या करना पड़ेगा, बाकी चीज को जैसा का वैसा लिख देना है। दस बराबर हो जाएगा चार, प्लस का चिन्ह है, प्लस का चिन्ह देंगे। तीन को क्या करना पड़ेगा, जब भी ब्रैकेट के अंदर जाएगा तीन, तीन एक बार इससे गुना होगा और तीन एक बार इससे गुना होगा, ठीक है ना। ब्रैकेट का यही नियम होता है, बाहर में जो भी चीज है अगर उससे गुना करते हैं तो जितना भी पद है ब्रैकेट के अंदर में सभी से गुना करना पड़ेगा। तो यहाँ पर तीन को एक्स से गुना करेंगे तो तीन एक्स होगा और यहाँ पर प्लस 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 ही होगा, तीन को दो से गुना करेंगे तीन दुना में छह। देखिए अब हम लोग क्या किए, ब्रैकेट खोल दिए, ठीक है, ब्रैकेट हट चुकेगा यहाँ से। अब क्या होगा, दस बराबर लिख सकते हैं, संख्या वाले को पहले जोड़ लीजिए, यहाँ पर छह है और चार है, यानी कि बिना एक्स वाले को जोड़ेंगे, छह चार कितना होगा, दस होगा, तो दस लिखेंगे, प्लस में कितना है, तीन एक्स है तो तीन एक्स लिखिए। अब क्या करना है, थोड़ा सा हम लोग क्या करते हैं, इसको उल्टा फेर कर लेते हैं, ठीक है ना। इस एक्स वाले पद को इधर लेते आते हैं, कैसे, यहाँ पर देखिए दस प्लस तीन एक्स बराबर में दस, इस तरीके से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। बराबर के उस इस पार के चीज को उधर लिखे हैं और इस पार के चीज को इधर लिखे हैं, मतलब उल्टा कर दिए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मान में कोई परिवर्तन नहीं होने वाला है। अब हम लोग क्या करेंगे, एक्स वाले को इधर रखेंगे, बिना एक्स वाले को उस पार भेजेंगे। पहले से यहाँ पर दस है तो दस दीजिए, और इधर में देखिए आपको दस में एक्स नहीं लगा हुआ है, इसको उस पार भेजेंगे तो माइनस क्या होगा, दस होगा, माइनस हो जाएगा दस, ठीक है ना। तीन एक्स बराबर क्या होगा, दस में दस घटेगा तो ये हो गया शून्य, ठीक है, जीरो हो जाएगा यहाँ पर। तो x का मान क्या होगा, x का मान होगा प्यारे विद्यार्थियों जीरो बट्टा में तीन, क्योंकि तीन इधर गुणाम है तो यहाँ पर लिखेंगे तीन। आपको पता है कि किसी भी संख्या से जीरो में अगर भाग देते हैं, है ना, जीरो में किसी भी संख्या से भाग देते हैं तो उसका मान कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको अगर आपको पता नहीं है तो इसको याद रखिए। किसी भी संख्या में, किसी भी संख्या से जीरो में अगर भाग देते हैं तो उस संख्या का मान क्या होता है, जीरो हो जाता है। ये आपका इस सवाल का राइट आंसर हो गया, ठीक है, निकाल लिए हम लोग। चलिए इसके बाद देखते हैं क्या है। इसके बाद आपका पांचवें नंबर का सवाल देखिए इस तरीके से है, ठीक है ना, इस तरीके से पांचवें नंबर का सवाल आपके सामने है।
यहां पर सबसे पहले सवाल को लिखते हैं, x बट्टा में दो प्लस छ बराबर में आपका x बट्टा में तीन प्लस दो एक्स बट्टा सात। आपको बताए थे जब भी आपको इस तरह का सवाल मिले तो x वाले को सबसे पहले एक तरफ कर लीजिए। तो x वाले को सबसे पहले एक तरफ करेंगे x बट्टा दो, उसके बाद यहाँ पर प्लस में है, क्या है प्लस में, तो इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, ठीक है ना, माइनस एक्स बट्टा में तीन, ये भी प्लस में है तो माइनस दो एक्स बट्टा सात, यानी कि सभी x वाले पद को इस पार लेते आए हैं बराबर के इस पार। अब उस पार में क्या बचता है, कुछ नहीं बचता है तो जीरो बचता है सिर्फ, ठीक है, जीरो बचता है, कुछ नहीं बचा, जीरो बचा। इस प्लस एक्स को उधर भेज देंगे क्योंकि यह बिना एक्स वाले है, तो बिना एक्स वाले को इधर भेजेंगे, इधर प्लस में है तो इधर आएगा क्या होगा, माइनस में हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करना है, ये तीनों का लॉसो निकालना है, दो तीन और सात का, दो तीन सात का लॉसो निकाल करके यहाँ पर रखना है। तो दो तीन सात का लॉसो आप इस तरह से निकाल लीजिए, दो तीन सात का लॉसो। देखिए तीनों अभाज्य संख्या है, यदि आपस में भी गुना कर देते हैं तो हम लोग का लॉसो निकल जाएगा। दो तीन गुना सात कर देंगे तो हम लोग का लॉसो निकल जाएगा आसानी से। कैसे, तीन गुना छह सत्ते बयालीस, बयालीस आया लॉसो, ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे बयालीस। अब क्या करना है, इस दो से बयालीस में भाग देना है। कितने बार में लगेगा, दो से, दो से बयालीस में कितने बार में लगेगा भाग, तो बयालीस में दीजिए दो से भाग, तो कितना होगा, दो दूना चार, दो कम दो, इक्कीस बार में लगा, इक्कीस बार में लगा। उस इक्कीस को क्या करना होगा हम लोग को, यहाँ पर x से गुना करना होगा ऊपर वाले से। तो x में इक्कीस से गुना करेंगे तो इक्कीस एक्स होगा, माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह लगा देंगे। अब बयालीस में यहाँ तीन का पहाड़े में कितने बार में बयालीस आएगा, तो ऐसे अगर पता नहीं चलता है, ऐसे अगर डायरेक्ट पता नहीं चलता है तो आपको क्या करना है, तीन से बयालीस में भाग दे देना है। तो बयालीस में तीन से भाग देंगे यानी कि बट्टे में रखेंगे, कितने बार में लगेगा, तीन कम तीन, और यहाँ बचा एक, तीन चौका बारह, चौदह बार में लगा। इस चौदह से क्या करेंगे हम लोग, चौदह से एक्स में गुना करेंगे तो यहाँ पर चौदह एक्स हो जाएगा, माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पर सात है, सात के पहाड़ में कितने बार में बयालीस होगा, सात छक्के बयालीस, यानी कि अगर बयालीस में सात से भाग देंगे तो कितना होगा, छह बार में कट जाएगा। उस छह से इसमें गुना करना पड़ेगा ऊपर वाले पद में, तो छह दुना कितना होता है, बारह एक्स होगा, यहाँ पर लिखेंगे बारह एक्स बराबर में जीरो में छह को घटाएंगे तो माइनस छह होगा, ठीक है ना, क्योंकि बड़ी संख्या घट रहा है, ठीक है, तो माइनस छह ही होगा। चलो अब क्या करना है प्यारे विद्यार्थियों, बयालीस है तो नीचे बयालीस लिखेंगे। यहाँ पर इक्कीस के सामने क्या है, प्लस है, यहाँ माइनस है, यहाँ माइनस है, तो माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, है ना, जुट जाता है, लेकिन चिन्ह कैसा रहेगा, माइनस का रहेगा। तो इक्कीस एक्स माइनस में क्या होगा, चार दो छह और एक एक दो, छब्बीस एक्स बराबर में माइनस में छह आया, ठीक है ना। अब देखो क्या करना पड़ेगा हम लोग को, यहाँ पर इक्कीस एक्स है और माइनस में छब्बीस है, यहाँ प्लस में इक्कीस है माइनस में छब्बीस, तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, आप सभी को पता है, यानी कि घटाना पड़ेगा। तो बड़ी संख्या में छोटी संख्या को घटाना है, यानी कि सॉरी छोटी संख्या में बड़ी संख्या को घटाना है, तो चिन्ह कैसा रहेगा, माइनस का रहेगा, और यहाँ पर हो जाएगा पांच, पांच एक्स बट्टे में आपको हो जाएगा कितना, बयालीस, बराबर में कितना होगा, माइनस छह, ठीक है, ये आपका हो गया। अब क्या करना है देखिए, <clears throat> यहाँ पर क्या करना है, क्रॉस में गुना करना है, इसके नीचे कुछ नहीं तो एक आप आसानी से रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब एक से गुना करेंगे तो माइनस पांच एक्स होगा, बराबर में माइनस छह गुना में कितना, बयालीस हम लोग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो x का मान निकालना है सिर्फ, तो x इधर रखेंगे, ये संख्या को उधर भेज देंगे, तो माइनस छह गुना बयालीस बट्टा में माइनस कितना है, पांच, माइनस माइनस ऊपर नीचे कट जाएगा, है ना, ऊपर नीचे माइनस माइनस है कट जाएगा। और अब क्या होगा, x बराबर यहाँ पर काटा पीटी करेंगे, सॉरी काटा पीटी नहीं हो पा रहा है, तो क्या होगा, छह दूना बारह, छह चौक चौबीस, एक पच्चीस, दो सौ बावन बट्टे पांच। अगर हम लोग चाहें तो इसको काटा पीटी करके दशमलव में आंसर दे सकते हैं, ठीक है ना, दशमलव में दे सकते हैं, अन्यथा आपका ये भी आंसर सही है। तो इसको काटा पीटी करके दशमलव में दे देते हैं। तो यहाँ पर कितने बार में लगेगा, पांच पचे पच्चीस, ठीक है, पांच पचे पच्चीस, यहाँ पर क्या होगा जीरो, उसके बाद देखिए क्या होना है, यहाँ पर हो जाएगा पांच चौके बीस, दो बचा था, पांच चौके बीस, ये हो जाएगा। तो x का जो मान आया वो पचास दशमलव चार, ये आपका इस सवाल का राइट आंसर है, ठीक है, ये आपका इस सवाल का क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए एक आखिरी सवाल हम लोग का बच चुका है, एक आखिरी सवाल बच चुका है, इसको बनाते हैं, जो कि छठे नंबर का सवाल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको कैसे बनाया जा सकता है इसको देखिए। यहाँ पर छठे नंबर का सवाल को सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं। आपका सवाल है प्यारे विद्यार्थियों, दो वाई माइनस एक बट्टे में कितना है तीन बराबर है वाई प्लस दो बट्टे में है दो, ठीक है। इसको सॉल्व करके दिखाना है, तो कोई दिक्कत नहीं, आपको घबराना नहीं है, जैसे अभी बनाए थे हम लोग वैसे ही बनाएंगे। यहाँ पर नीचे में दो है, यहाँ नीचे तीन है, आपको क्या करना है, सीधा क्रॉस में इसको गुना कर लीजिए, ठीक है। क्रॉस में दो को इस पद से, तीन को इस पद से, जब गुना करेंगे तो इस तरह से गुना कर सकते हैं हम लोग, आ, दो इंटू दो वाई माइनस में एक ब्रैकेट बंद कर दिए, ठीक है, तीन इंटू वाई जोड़ दो। अब क्या करना है, ब्रैकेट को खोलना है, ठीक है, दो को दो से गुना करना पड़ेगा, दो दूना चार वाई घटा प्लस और माइनस क्या होगा, माइनस ही होगा, इसलिए माइनस दिए हैं, दो गुना एक करेंगे तो दो होगा, ब्रैकेट हट गया। अब चलिए तीन को वाई से गुना करेंगे, तीन वाई प्लस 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 होगा और तीन दुना ही छह, यहां से भी ब्रैकेट हट चुका है। अब आपको क्या करना है, y वाले पद को एक तरफ रखना है, जैसा कि पहले भी बताए थे हम, ठीक है ना। Y वाले पद को एक तरफ कर लेते हैं, इधर माइनस, इधर प्लस तीन वाई है, इधर आएगा तो क्या होगा माइनस तीन वाई, और छह पहले से अपना जगह में रहेगा, माइनस दो को उधर भेज देंगे प्लस दो हो जाएगा, ठीक है ना। ये कितना हो गया, चार में से तीन वाई घटेगा तो क्या होगा, एक वाई बचेगा, यानी कि सिर्फ वाई बचेगा, और यहाँ पर छह दो आठ हो गया। देखिए कितना लेंदी सवाल था और आंसर कितने अच्छे तरीके से हम लोग निकाल चुके हैं। इस तरीके से आपको कितना आ गया, y का मान आ गया आठ। उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको बहुत ही अच्छा नॉलेज मिला होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को जरूर शेयर कर, करिए, ताकि मेरा मोटिवेशन बना रहे और आप लोगों के लिए इसी तरह का अच्छे से अच्छे वीडियो बनाता रहूं। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।